नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित आप सबका स्वागत करता हूँ birds care and info YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ summer food list for parrot, मतलब गर्मियों के मौसम में तोते को किस टाइम पर कौन सा Food देना चाहिए और Summer Season में Parrot के लिए बेस्ट डाइट ऑप्शन क्या है, वो सब मैं आज के इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूँ। तो आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा अल्टीमेट और नॉलेजेबल होने वाली है, तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहिए। और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर सेट कर ले ताकि सारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं, अगर हम Summer Season में अपने Parrot के डाइट को प्रॉपर मेंटेन नहीं करते तो इसका नतीजा क्या होगा। सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए गर्मियों के टाइम Parrot को सबसे ज़्यादा क्या प्रॉब्लम होती है। गर्मियों के टाइम Parrot को सबसे ज़्यादा रेसेस की प्रॉब्लम होती है। रेसेस के कारण इनको इतना ज़्यादा खुजली होता है कि ये खुजला खुजला कर खुद के फेदर्स को गिराना चालू कर देते हैं। दूसरी चीज़, गर्मियों के टाइम Parrot को हीट स्ट्रोक, डिहाइड्रेशन से भी खतरा रहता है और गर्मियों के मौसम में ज़्यादातर Parrot हीट स्ट्रोक या फिर डिहाइड्रेशन के कारण ही मरते हैं। तो आप इन बीमारियों से अपने Parrot को सेफ रख सकते हैं, उनकी अच्छे से केयर करके, उनके डाइट को मेंटेन रखकर। तो सुबह से शाम तक अपने Parrot को कब और क्या Food देना चाहिए वो सब मैं आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सो यहाँ से वीडियो को ध्यान से देखने की ज़रूरत है। तो सबसे पहले हम मॉर्निंग टाइम से स्टार्ट करते हैं। तो मॉर्निंग में सबसे पहले Parrot को एक से दो हरी मिर्च देनी है और मिर्च देकर Parrot को गार्डन या फिर टेरेस पर ले जाकर रख देना है, जिससे कि वो खुले आसमान को देखकर, दूसरे बर्ड्स को देखकर फ्रेश फील कर सके। गर्मी के टाइम है तो मैं सजेस्ट करूँगा साढ़े चार से पाँच बजे तक Parrot को गार्डन या फिर टेरेस पर ले जाकर रख देना है। इसके बाद Parrot जब मिर्च खा लेता है तो उसके बाद भीगा हुआ चना देना है। चने को रात में पानी में डाल देना है और फिर अगली सुबह चने को अच्छे से वॉश करके Parrot को खाने के लिए दे दीजिए। चना Parrot के डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा है, साथ ही चना में प्रोटीन भी होता है। इसके बाद 10 से 11 बजे के बीच जब आपका Parrot चने को अच्छे से खा लेता है, अगर नहीं भी खाता है तो भी Food को चेंज करना है, क्योंकि गर्मी के टाइम Food में बैक्टीरिया फंगस बहुत जल्दी लग जाते हैं। सो 10 से 11 बजे के बीच Parrot को वैसे Food देना है जिसमें पानी की मात्रा ज़्यादा हो, जैसे कि वाटरमेलन जिसमें 92% वाटर कंटेंट होता है, वाटर गॉर्ड जिसमें 96% वाटर कंटेंट होता है, कुकुम्बर जिसमें 96% वाटर कंटेंट होता है, पोमेग्रेनेट जिसमें 81% वाटर कंटेंट होता है। तो इस टाइप के Food आप अपने Parrot को दे सकते हैं। इसके बाद आता है दोपहर के टाइम पर Parrot को क्या देना है। देखिए, दोपहर के टाइम गर्मी पीक पर होता है, सबसे ज़्यादा गर्मी दोपहर के टाइम पर ही लगता है।
और सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम Parrot बर्ड्स को दोपहर के टाइम पर ही होती है, तो इस टाइम पर आपको ध्यान रखना है वाटरमेलन, अनार, खीरा, ककड़ी जैसे पानी वाले फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स के अलावा कुछ भी Parrot को खाने के लिए नहीं देना है। आप देखेंगे दोपहर के टाइम जब टेम्परेचर सबसे ज़्यादा हाई रहता है तो Parrot अपने पंखों को फैलाकर ज़ोर ज़ोर से सांस लेता है, तो वो गर्मी के कारण कर रहे होते हैं, ना कि उसे कोई सांस लेने में प्रॉब्लम है। और Parrot ऐसा तब करते हैं जब उसका बॉडी पूरी तरह गर्म हो जाता है, तो इससे बचने के लिए ही Parrot को वैसे Food देना है जिसमें पानी की मात्रा ज़्यादा हो। इसके बाद शाम के टाइम आप Parrot का फेवरेट Food दे सकते हैं, जैसे कि Parrot अमरूद या फिर स्वीट कॉर्न खाना ज़्यादा पसंद करते हैं, तो ये आप अपने Parrot को दे सकते हैं। अब बात आती है रात के समय Parrot को कौन सा Food देना चाहिए। तो रात के टाइम अपने Parrot को मिक्स Seed दे सकते हैं। ऑनलाइन काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, कोई सा भी एक खरीद कर अपने Parrot को दे सकते हैं। बस ध्यान रहे कि गर्मी के टाइम बाजरा, सनफ्लावर Seed और सैफफ्लावर Seed, ये तीन Seed कम मात्रा में देना है अपने Parrot को, क्योंकि इसमें फैट्स बहुत ज़्यादा होता है। इसके अलावा Parrot के केस में हमेशा एक फ्रेश वाटर बाउल रहना ज़रूरी है और वाटर को दिन में दो से तीन बार चेंज करते रहना है। सो फ्रेंड्स, आज मैंने आपको बताया गर्मी के मौसम में अपने Parrot को दिन में किस टाइम पर कौन सा Food देना चाहिए, जिससे कि आपका Parrot हेल्दी रहे, एक्टिव रहे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला हो। तो आज की वीडियो को मैं यहीं पे वाइंड अप करते हैं।